तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, भारतीय डाक विभाग की अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर एक और नई भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं। और देखिए, मैं आपको बता रहा हूं अस्सी परसेंट बच्चे ऐसे होंगे ना जो कि इस वैकेंसीज के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। यहाँ पर मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है इस वैकेंसी के रिगार्डिंग में, आप सभी लोग इस नोटिफिकेशन को अच्छी तरीके से देख सकते हो। और डीपली अगर आपको रीड करना हो तो आप चले जाइएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के जस्ट डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, वहां पर मैं इस भर्ती का नोटिफिकेशन जो है वहां पे डाल दूंगा, ठीक है ना। तो वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से लोग जो हैं वो इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं, कहां पर यह भर्ती आई हुई है, किस प्रकार की वैकेंसी है, सारा ए टू जेड जानकारी मैं आपको आज की इस वीडियो में देने वाला हूं। बशर्ते वीडियो को आप एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए होना तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब अंदर से बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आगे वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों आइए बिना समय गंवाए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। देखिए, अगर मैं विभाग की बात करूंगा, डिपार्टमेंट की बात करूंगा, तो इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से ये भर्ती निकल करके सामने आई हुई है, जिसमें अगर पद की मैं बात करूंगा दोस्तों तो Staff Car Driver के पद पर यह भर्ती आई हुई है। अब काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे ना जो कि इस पद का नाम जो है वो पहली बार सुन रहे होंगे कि सर Staff Car Driver मतलब क्या होता है। सब कुछ मैं आपको बताऊंगा, बस थोड़ा सा आप लोग पेशेंस रखिए, धैर्य रखिए, ठीक है। देखिए, एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूंगा तो मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम छप्पन साल तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज के लिए जो आवेदन जो है वो कर सकते हैं। किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। आप कहीं से भी हो, मतलब कि तेईस सर्कल में से आप कहीं से भी इस वीडियो को देख रहे हो ना, अगर आपके पास शैक्षणिक योग्यता है, क्वालिफिकेशन है, रिक्वायरमेंट है, तो आप यहाँ पर आवेदन जो है कर सकते हो, ठीक है। उम्र की अगर मैं बात करूंगा तो जैसा कि मैंने आपको बताया है अठारह साल से लेकर के छप्पन साल तक के जो कैंडिडेट है अप्लाई कर सकते हैं। और एज की जो गणना किया जाएगा वो 19 मार्च 2024 से की जाएगी, यानी कि 19 मार्च 2024 तक जो है आपका मिनिमम एज 18 साल हो जाना चाहिए और मैक्सिमम एज छप्पन साल से अधिक नहीं होना चाहिए। मतलब छप्पन साल के अंदर में रहेगा तभी जाकर के आप आवेदन इसमें कर पाओगे। योग्यता कितना मांगा जा रहा है तो दोस्तों बहुत ज़्यादा योग्यता नहीं मांगा जा रहा है इसमें। अगर मात्र आप दसवीं पास हो ना तो आप इसमें आवेदन कर सकते हो, बारहवीं पास हो तो भी इसमें आवेदन कर सकते हो। लेकिन साथ में दोस्तों, क्योंकि आप सभी लोगों को मालूम है कि Staff Car Driver, अब नाम से ही पता चल रहा है कि ड्राइवर के पद पे ये भर्ती आई हुई है, तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट के तौर पे आपके पास जो है ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। दो प्रकार के ड्राइविंग लाइसेंस होना होते हैं, एक होता है एल एम वी जिसे हम लोग light motor vehicle driving licence के नाम से जानते हैं, एक होता है एचएमवी यानी कि heavy motor vehicle driving licence होता है। तो इन दोनों में से आपके पास किसी प्रकार का कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस है ना, तब जाकर के आप इसमें आवेदन जो है कर पाओगे, ठीक है। अप्लाई डेट की अगर मैं बात करूंगा तो 17 फरवरी से इसका ऑलरेडी आवेदन जो है वो पूरी तरीके से स्टार्ट हो गया है। अब काफ़ी सारे बच्चे यहाँ पर ये कहेंगे कि सर सरकारी रिजल्ट पर तो शो नहीं कर रहा है। दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि जो भी वैकेंसी आती है वो सरकारी रिजल्ट पर ही शो करे। यार बहुत सारी भर्तियाँ ऐसी होती हैं ना जो कि सरकारी रिजल्ट पर शो नहीं करती हैं, लेकिन भर्तियाँ आती हैं, लोगों को पता नहीं चलता है। इसीलिए दोस्तों मैं प्रूफ के तौर पर आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूं, जिससे कि आपको यकीन हो कि वाकई में सरकारी रिजल्ट के अलावा अदर वेबसाइट पे भी भर्तियां आती हैं, लेकिन आपको जो है जानकारी होनी चाहिए। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है, अप्लाई डेट जो है 17 फरवरी से इसका स्टार्ट हो गया है और 19 मार्च 2024 तक इसका आवेदन जो है चलेगा। आज 7 तारीख है दोस्तों, अभी भी आपके पास करीब करीब ग्यारह दिन बचा है, ठीक है ना, 10 से 11 दिन आराम से बचा हुआ है। आप चाहेंगे तो जो है आवेदन कर सकते हो। आवेदन शुल्क कितना लगेगा, तो आप किसी भी कैटेगरी के अंतर्गत आते हो, यानी कि जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, आपका यहाँ पर सौ रुपये लगने वाला है अप्लाई करने में, ठीक है ना। तो फॉर्म फिल करने में आपका जो है सौ रुपये पड़ेगा। उसके अलावा अप्लाई मोड की अगर मैं बात करूँगा तो ये जो भर्ती है ना दोस्तों, ये पूरी तरीके से ऑफलाइन भर्ती है, ठीक है ना। इसे आप लोग ऑनलाइन मत ढूंढने लग जाइएगा। यहाँ पर मैं लिख भी दे रहा हूँ, ऑफलाइन भर्ती है ये पूरी तरीके से, ठीक है ना। अभी नोटिफिकेशन में भी दिखाऊंगा किस प्रकार से फॉर्म अप्लाई करना है, उसके बारे में भी जानकारी दूंगा। अब आप लोग पूछोगे कि सर ऑफलाइन वैकेंसी है तो किस प्रकार से इसे आवेदन करेंगे, नोटिफिकेशन कैसे मिलेगा, फॉर्म का जो आ, किस प्रकार से फॉर्म भरेंगे, सब कुछ बताऊंगा दोस्तों। बस थोड़ा सा जो है आप लोग धैर्य बनाए रखिए, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ सैलरी के बारे में। तो ये जो स्टाफ Staff Car Driver के पद पर भर्ती आई हुई है, इसमें जो आपको सैलरी दिया जाएगा वो शुरुआती सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये रहेगा और ये सैलरी जाएगी आपकी तिरसठ हज़ार दो सौ तक। तो मतलब यहाँ पर gds की तरह आपको सैलरी नहीं दिया जाएगा कि दस हज़ार बारह हज़ार पे स्केल के रूप में दिया जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आपको अच्छी खासी सैलरी दी जाएगी, वो भी पहले महीने की अगर मैं बात करूँगा ना, प्रथम माह की बात करूँगा तो उन्नीस हज़ार नौ सौ यानी करीब करीब जो है आपको बीस हज़ार रुपये से आपके यहाँ पर स्टार्टिंग होने वाला है। और जैसे जैसे समय बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी सैलरी जो है धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। ऑल इंडिया के जो कैंडिडेट हैं, अगर आपके पास रिक्वायरमेंट है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर यह नहीं बताया गया है कि किसी केवल जो है एक ही राज्य के लिए वैकेंसी आई है उसी राज्य के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके पास रिक्वायरमेंट है तो आप आवेदन इसमें कर सकते हो। जॉब लोकेशन कहाँ रहेगा सर ये बताइए। तो दोस्तों देखिए, आप कहीं से भी हो, आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो आपका जो जॉब लोकेशन होगा वो रहेगा जम्मू में, ठीक है ना। जम्मू कश्मीर में जम्मू पड़ता है ना, लद्दाख पड़ता है, जम्मू पड़ता है, तो जम्मू में आपका जो है जॉब लोकेशन रहेगा, वहीं पर रह करके आपको ड्यूटी करनी पड़ेगी, काम करनी पड़ेगी। अब मैं आपको बता देना चाहता हूं बेसिक रिक्वायरमेंट के बारे में कि क्या क्या योग्यता यानी कि रिक्वायरमेंट आपके पास होना चाहिए जिससे कि आप इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हो। देखिए यार, काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं ना जो कि gds की नई भर्ती को लेकर के जो है वो काफ़ी परेशान रहते हैं, बार बार पूछते हैं कि सर gds की नई भर्ती कब आएगी, नई भर्ती कब आएगी। यार मैं आपसे पूछता हूं कि यार ये बताइए, मैं आपको क्या झूठी इन्फॉर्मेशन दे दूं क्या? ये जो भर्ती है वो इलेक्शन से पहले आ जाए ऐसा बहुत कम चांस है। मैं आपको बता रहा हूँ नाइन्टी परसेंट ऐसा चांस है ना कि जो भर्ती है gds की यानी कि ग्रामीण डाक सेवक की, वो आपको इलेक्शन यानी कि लोकसभा चुनाव के बाद में देखने को मिलेगा। और दस ही परसेंट चांस है कि शायद भर्ती आ जाए, क्योंकि आप सभी लोगों को मालूम है इस वक्त का जो समय चल रहा है ना वो पूरी तरीके से चुनावी माहौल चल रहा है। और बारह या तेरह मार्च से जो है आचार संहिता यानी कि धारा एक सौ चौवालीस भी लग जाएगा दोस्तों, आप सभी लोग को मालूम है। मैं आपको कितनी बार बताया हूं लेकिन फिर भी बार बार आप एक ही कमेंट किया करते हो यार, तो मैं कितनी बार आपको जवाब दूं ये बताइए। मैंने वीडियो के माध्यम से आपको कई बार जानकारी दी है, तो इस चीज़ को आप लोग समझा कीजिए। देखिए डिपार्टमेंट की तरफ से कोई भी अगर जानकारी निकल के आएगी ना तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से जो है आपको सूचित करूंगा, आप लोग बिल्कुल भी घबराइए मत। बेसिक रिक्वायरमेंट की अगर यहाँ पर मैं बात करूंगा तो शैक्षणिक योग्यता आपके पास होना चाहिए, यानी कि दसवीं बारहवीं का जो भी आपके पास सर्टिफिकेट हो वो होना चाहिए। उसके अलावा एलएमवी यानी कि लाइट मोटर व्हीकल और या फिर एचएमवी जिसे हम लोग हैवी मोटर व्हीकल के नाम से जानते हैं, आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए जिसकी वैलिडिटी होनी चाहिए। मतलब कि ऐसा ना हो कि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस हो और वो एक्सपायर हो गया हो तो फिर काम नहीं चलेगा, वैलिडिटी उसकी होनी चाहिए तभी जा करके जो है आप अप्लाई कर पाओगे। उसके अलावा दोस्तों अगर आप आपके पास जो है अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है ना, आपने पहले कभी भी कहीं काम किया हो, अनुभव आपके पास हो, तो आप यहाँ पर लगा सकते हो, अच्छा रहेगा। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे जरूरी नहीं है कि आपके पास एक्सपीरियंस रहेगा तभी जाके आप आवेदन कर पाओगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपके पास एक्सपीरियंस है तो लगाइए, अच्छी बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास शैक्षणिक योग्यता और एलएमवी या फिर एचएमवी का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, ठीक है ना। अब आवश्यक दस्तावेज की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो ये सारे दस्तावेज आपके पास होने चाहिए और इसके जीरोक्स कॉपी आप करवा लीजिएगा। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि फॉर्म जो है वो किस प्रकार से भरना और किस पते पर आपको भेजना होगा, किस प्रकार से भेजना होगा वो भी मैं बताऊंगा। तो आवश्यक दस्तावेज की मैं बात करूंगा तो सबसे पहले आपके पास शैक्षणिक योग्यता का जो है दस्तावेज होना चाहिए, मतलब कि सर्टिफिकेट होना चाहिए दसवीं या फिर बारहवीं की मार्कशीट और सर्टिफिकेट। उसके अलावा जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट। एक चीज याद रखिएगा कि जनरल कैंडिडेट का यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगता है। बाकी अगर आप OBC, EWS, SC, ST category के अंतर्गत आते हो तो यहाँ पर आपका जाति प्रमाण पत्र लगेगा, कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा। उसके अलावा निवास प्रमाण पत्र यानी कि परमानेंट रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट यहाँ पर होना चाहिए, आप जहाँ के भी निवासी हो उसका सर्टिफिकेट यहाँ पर लगेगा। उसके अलावा आधार कार्ड या फिर कोई आईडी प्रूफ आपके पास होना चाहिए। उसके अलावा डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, देखिए डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो आप लोग घबराइएगा नहीं, मतलब कि आधार कार्ड से ही काम चल जाएगा, बशर्ते हाई स्कूल या फिर इंटर के जो आपका मार्कशीट है और उसके अलावा जो आधार कार्ड है ना आपका ओरिजिनल आधार कार्ड, उसमें आपका नाम, पता, फादर नेम, ये सारी चीज़ें बिल्कुल सही होनी चाहिए, किसी प्रकार का मिसमैच नहीं होना चाहिए, ठीक है। और मिसमैच है तो इसे आप लोग संशोधित करवा सकते हो, कहाँ संशोधित होता है वो आप सभी लोग को मालूम है। सीएससी सेंटर चले जाइएगा, वहाँ पर जो है करेक्शन हो जाता है आधार कार्ड में, कोई बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। छठवें नंबर की बात करूंगा तो पंजी पंजीकरण का प्रमाण पत्र होना चाहिए आपके पास। उसके अलावा पासपोर्ट साइज फोटो जो है होना चाहिए। अब मैं आपको बता रहा हूं कि किस प्रकार से आपको आवेदन करना होगा फॉर्म को, ठीक है ना। इस चीज़ को आप लोग बिल्कुल ध्यान से समझिएगा दोस्तों। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि नोटिफिकेशन को अच्छी तरीके से रीड करना है, पढ़ना है। नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा सर जी? नोटिफिकेशन आपको जो है टेलीग्राम चैनल पर मैं डाल दूंगा। टेलीग्राम चैनल पर आप लोग अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, वहां से आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद क्या करना है कि एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट निकलवा लेना है। उसी पर जो जो टेलीग्राम चैनल में बता रहा हूँ ना, उसी में एप्लीकेशन फॉर्म आपको मिलेगा नोटिफिकेशन के साथ में। तो एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट है वो आपको निकलवा लेना है। उसके बाद उसमें अच्छे तरीके से पढ़ना है। जो चीज़ उसमें पूछा जा रहा है, आपका नाम, पता, मतलब सारा डेटा आपसे मांगा जाएगा ना, आपका नाम, पता, आप कहाँ के रहने वाले हैं, आधार कार्ड संख्या, उसके अलावा जो जो डेटा मांगा जा रहा है, क्वालिफिकेशन वगैरह, वो अच्छे तरीके से आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको क्या करना है कि ये जो जितने भी आवश्यक दस्तावेज मैंने आपको यहाँ पर बताया है ना, इसका फोटो कॉपी करवा लेना है, जीरोक्स कॉपी करवा लेना है। जीरोक्स कॉपी करवाने के बाद में फॉर्म के साथ सेल्फ अटेस्टेड करना है। अब काफ़ी सारे बच्चे सेल्फ अटेस्टेड के बारे में जानते ही नहीं हैं। सेल्फ अटेस्टेड का मतलब होता है दोस्तों कि जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं और आवश्यक दस्तावेज है ना, उसके नीचे आपको जो है स्वयं के हस्ताक्षर करने पड़ेंगे। जहां पर फोटो चिपकाना है आपको वहां पर फोटो चिपका देना है। उसके बाद क्या करना है, उसे आप अच्छी तरीके से फोल्ड कर लेना है। और एक आता है लिफाफा, ठीक है ना, एक लिफाफा आएगा, उसमें ऊपर लिखा होता है टू, या फिर आप खुद लिख लीजिएगा, और नीचे होता है फ्रॉम। अब टू की जगह पर जहां पर आपको भेजना है, कहां पर भेजना है, तो ये एड्रेस है दोस्तों, क्या पता है इस चीज़ को आप लोग अच्छे से समझिएगा, ठीक है ना। Assistant post master general recruitment O by zero, O by zero है ये, फिर से मैं बता रहा हूँ पता क्या है, तो assistant post master general recruitment O by zero, chief master general Jammu and Kashmir circle, Meghdoot Bhavan, उसके अलावा rail head complex Jammu, pin code है अट्ठारह डबल जीरो बारह। पिन कोड कितना है तो अट्ठारह डबल जीरो बारह। इस पते पर आपको स्पीड पोस्ट कर देना है, ठीक है ना। फ्रॉम की जगह पर आप अपना एड्रेस लिखोगे, जो भी आपका परमानेंट एड्रेस हो जहां से आप आते हो, फ्रॉम की जगह पर अपना एड्रेस लिख दोगे और टू की जगह पर यह एड्रेस लिख देना है जहां पर आपको भेजना है। बस इतनी सारी चीज़ें करना है और कुछ भी आपको यहाँ पर नहीं करना है। मतलब कि ऑफलाइन फॉर्म है तो आप सभी लोगों को मालूम है कि ऑफलाइन तरीके से आप लोग फॉर्म को अप्लाई करोगे और उसके बाद जो है स्पीड पोस्ट आपको यहाँ पर करना पड़ेगा, ठीक है ना। सारा का सारा यहाँ पर बेसिक डिटेल मैंने आपको बता दिया है कि फॉर्म किस प्रकार से फिल करना है, क्या क्या आवश्यक दस्तावेज लगेगा, किस पते पर आपको भेजना है, ठीक है ना, सेल्फ अटेस्टेड करना पड़ेगा, सारा चीज़ मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। तो मुझे नहीं लगता है कि अब आपको जो है इस भर्ती के रिगार्डिंग में किसी प्रकार का कोई भी डाउट रह गया हो। और मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ कि जो आपका जॉब लोकेशन रहेगा ना, वो रहेगा जम्मू में। आपको मालूम है ना जम्मू कश्मीर, तो जम्मू में रह करके आपको यहाँ पर काम करना है। और इस Staff Car Driver के पद पे भर्ती आई हुई है, तो वे लोग जो कि ड्राइविंग जानते हैं, जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, तो उनके लिए यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा जो है मौका सामने निकल करके आ रहा है। आप लोग अगर चाहें तो ऑफलाइन फॉर्म है, काफ़ी कम लोग जानते हैं, आपके पास सुनहरा अवसर है, आप यहाँ पर आवेदन करके जो है डाक विभाग में Staff Car Driver की नौकरी जो है ले सकते हो, ठीक है ना। तो I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस भर्ती का जो नोटिफिकेशन है ना मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, वहां से जा करके आप नोटिफिकेशन को देख लीजिएगा और फॉर्म भी वहीं पर होगा, ठीक है ना। नोटिफिकेशन में फॉर्म जो है अटैच्ड होगा, वहां से आप दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से देख सकते हो। तो दोस्तों बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।